वीडियो में हम यूनिट एंड dimension के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से हम किसी की dimension निकाल सकते हैं। तो सपोज़ करो mass के लिए हम एम यूज़ करेंगे, length के लिए एल यूज़ करेंगे और time के लिए टी यूज़ करेंगे, ठीक है। और इसे स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर देंगे और इसकी जो भी पावर हो वो इसकी dimension कहलाएगी, ठीक है। वन टू थ्री जो भी हो, मैं एग्जाम्पल से बताना शुरू करता हूँ। तो अब अगर मुझे mass की dimension लिखनी है तो मैं क्या लिखूँगा, एम वन, क्योंकि mass तो mass होगा, length होगी नहीं, time होगी नहीं। तो mass की dimension क्या होती है, M one L zero T zero. आगे आ जाते हैं, मुझे length की dimension लिखनी है तो M one M zero, mass का तो कोई मतलब नहीं है length से, length होगी time नहीं होगा, ठीक है नहीं। अब मान लिया मुझे time की dimension लिखनी है तो उसमें length भी क्या हो जाएगी, ज़ीरो, और time कितना हो जाएगा, वन, time कितना हो जाएगा, वन। तो मतलब जो चीज़ है उसकी वन रख दो, बाकी की ज़ीरो रख दो और स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर दो, वो उसकी क्या बन जाती है, dimension. यहाँ तक क्लियर हो गया, आगे करते हैं, ठीक है। अब है जो पहली dimension हमसे पूछी गई है वर्क फोर्स की। तो फोर्स का formula क्या होता है, mass इंटू एक्सेलरेशन। तो और mass की तो हमें पता है अभी M one L zero T zero होती है, और एक्सेलरेशन की मैं बता रहा हूँ, याद कर लो, L one T minus two. अभी मैं बता दूंगा किस तरह से आई, पर अभी के लिए तो याद कर लो कि एक्सेलरेशन की कितनी होती है, L one T minus two. अब ऐड कर दो क्योंकि मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाती है, एम वन हो गया, ये ज़ीरो और ये वन क्या हो गया, वन हो गया, ज़ीरो प्लस वन वन होता है, और ज़ीरो और माइनस टू कितना होता है ये। तो भाई हमारी वर्क डन की, वर्क डन निकाला हमने फोर्स की, फोर्स की dimension कितनी आ गई, M one L one T minus two, ठीक है। अब यहीं पे वो तुमसे वर्क डन की भी पूछ लेंगे कि वर्क डन बताओ कि वर्क डन की क्या dimension होती है। तो वर्क डन की क्या होती है उसे कर लेते हैं, ठीक है। तो वर्क डन क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो वर्क डन हमारा होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, और अभी हमने फोर्स की तो निकाल लिया ऊपर, M one L one T minus two, और डिस्प्लेसमेंट मतलब length, तो length कितनी होती है, एल वन। अब कंबाइन कर दो तो कितना हो जाएगा, देखो वन तो वन है, ये वन और वन कितना हो जाएगा टू, और टू टी माइनस टू। तो जो हमारे वर्क डन की dimension होगी वो कितनी होगी, M one L two T minus two, क्योंकि ये वन और ये वन क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है नहीं। तो अभी तक हमने क्या पढ़ लिया, हमने वो पढ़ लिया भाई फोर्स की dimension क्या होती है, वर्क की dimension क्या होती है। अच्छा मैं एक्सेलरेशन की भी तो बता रहा था तुम्हें। एक्सेलरेशन क्या होता है, वेलोसिटी अपॉन time. वेलोसिटी क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन time, तो नीचे तो time time हो गया, ठीक है, टी स्क्वायर हो गया। अभी बताया कि डिस्टेंस मतलब length होता है, तो length वन और time कितना है, टी टू, तो टी ऊपर ये प्लस वाला टू ऊपर जाके क्या हो जाएगा, माइनस। तो देखो वही तो आ गया M zero L one T minus two, जो मैं dimension बता रहा था किसकी, एक्सेलरेशन की, ठीक है। तो लिखते चलो भाई, क्लियर है। तो हमने वर्क डन की कर ली, फोर्स की कर ली, एक्सेलरेशन की कर ली, mass की कर ली, length की कर ली। अब आते हैं भाई नेक्स्ट कर लेते हैं। एक होता है surface tension, S for surface tension, इसका formula होता है फोर्स अपॉन length. अब फोर्स का formula क्या है, M one L one T minus two upon length one. तो भाई length से तो length कट गई भाई, ये तुम देखो length से तो length कट गई, अरे वाह, ठीक है। तो भाई सरफेस टेंशन की dimension क्या है, M one T minus two, कितनी है, M one T minus two, clear है या नहीं। तो ये सरफेस टेंशन होती है, क्लियर है। आगे करते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करते हैं? मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है? एम आर स्क्वायर, ये हो गया एम वन, ठीक है। और length मतलब रेडियस मतलब length L two, so M one L two, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो गया? M one L two, clear है। नेक्स्ट है पावर। पावर क्या होता है? वर्क डन अपॉन time. और अभी हमने वर्क डन क्या निकाला था? अभी अगर तुम्हें याद हो M one L two T minus two निकाला था, ये निकाला था और नीचे टी लगा दिया, तो ये प्लस वन टी ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, ठीक है, नहीं हो जाएगा ही नहीं, तो कितना हो जाएगा? M one L two T minus three. तो ये हमारी, और स्क्वायर ब्रैकेट में जरूर बंद कर देंगे, ठीक है, ये हो गई। अब है नेक्स्ट है टॉर्क। टी को टॉर्क बोलते हैं या टाउ बोलते हैं। तो टॉर्क का formula होता है भाई फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। क्या होता है? फोर्स इंटू मतलब परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो टाउ होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स कितना था हमारा? M one L one T minus two, और ये हो गया length, तो कितनी आ गई? M one L two T minus two. Thank you.